20-30 साल पुराना दर्द भी खींचकर बाहर निकाल देगी ये मेरे दादाजी की घरेलू रेमेडी सिर्फ एक बार में। एक बार ट्राई करके देखिए। खुद मेरे दादाजी ने इसे आजमाया था, जो कि उनके घुटनों में बहुत ज़्यादा सूजन रहती थी, दर्द होता था, और अभी आप देख सकते हो घुटनों में बिल्कुल भी सूजन नहीं है। ऐसा घरेलू तरीका है जिससे कि आपको 100% रिजल्ट मिलेगा और एक भी रुपया खर्चा नहीं होगा, होगा तो फायदा ही होगा। बस वीडियो को पूरा ध्यान से स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। दो स्टेप में ये रेमेडी है तो दोनों बहुत ज़रूरी है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। साथ ही में मुझे ये बहुत ज़्यादा फटी हुई एड़ियों की प्रॉब्लम थी, अभी देखिए पैर कितने ज़्यादा सॉफ्ट और सुंदर हो चुके हैं, फ्री में पेडिक्योर हो जाता है। साथ ही में आपका जो भी दर्द है, गठिया हो या फिर जॉइंट पेन है या फिर एड़ी दर्द कर रही है, घुटने में सूजन है, घुटने का दर्द है, सारा का सारा खत्म हो जाएगा। हाथ पैर में अगर झंझनाहट है, अकड़ी हुई नसें है तो वो भी खोल देगा। जरूर ट्राई कीजिए। और यहाँ पे देखिए हमें क्या-क्या चाहिए, चलिए देखते हैं। पहले स्टेप में यहाँ पे हमें ऑयल चाहिए, तो यहाँ पे आपको ऑयल लेना है, एक तो सरसों का या फिर एरंडी का, इन दोनों में से एक ऑयल यूज करना है। दूसरा कोकोनट ऑयल या कोई भी ऑयल यहाँ पे नहीं यूज करना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे हमें चाहिए कड़वे नीम का जो पेड़ होता है ना, उसकी छाल हमें यहाँ पे चाहिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे निकाला है, चाहे आप सूखी हुई ले लीजिए या फिर गीली, या अगर आपके पास ये छाल नहीं है तो यहाँ पे आप इसके अलावा क्या यूज कर सकते हो वो भी मैं आपको जरूर बताऊंगी। देखिए यहाँ पे हमें दूसरी चीज चाहिए हींग, जो कि हमारे किचन में जरूर होता है। हींग के भी अपने आप में बहुत ज़्यादा फायदे हैं। और जो नीम है ना, नीम का पेड़ तो एक औषधीय पौधा माना जाता है जिसका हर एक हिस्सा हम यूज कर सकते हैं, बस सही तरीका पता होना चाहिए। तो देखिए थोड़ा सा हींग मैंने इसमें डाल दिया है। और यहाँ पे हमें चाहिए काली मिर्च, जो कि ब्लैक पेपर भी इसे बोला जाता है, और इसका हम बनाएंगे थोड़ा सा पाउडर। तो मैं इसे कूटने वाली हूँ। अगर आपके पास पाउडर है तो सीधा आप यहाँ पे आधे चम्मच के करीब या उससे भी कम थोड़ा सा पाउडर ले लीजिए। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा हो मुझे पता चल सके। तो ये जो पाउडर है ना काली मिरी का, तुरंत हमें ये तेल के अंदर बिल्कुल भी नहीं डालना है, इसे हम सही जगह पे सही तरीके से डालेंगे। तो चलिए देखते हैं इसकी आगे की प्रोसेस। तो यहाँ पे हमें ये जो तेल है ना, ये रखना है गैस के ऊपर हल्का सा गर्म होने के लिए। और देखिए कभी भी जो भी आप ऑयल बनाते हो, चाहे वो बालों के लिए हो, स्किन के लिए हो या फिर जैसे किसी दर्द के लिए, तो उस ऑयल को अगर आप ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके रखना चाहते हो तो उसे सही तरीके से गर्म करना होता है। तो देखिए मैं बहुत सालों से ये यूज़ करती हूँ, तो हमारे घर में ये तेल बना के रखा हुआ होता है। अभी फ़िलहाल थोड़ा सा ख़त्म हो रहा है तो मैंने सोचा चलो और बनाती हूँ। एक बार में आपको बहुत कम लगता है तो पाँच छः बार के लिए ये तेल काफ़ी हो जाएगा। तो चार पाँच चम्मच के करीब आप इसे बना सकते हो। तो देखिए मैंने हल्का सा ऑयल गर्म होने के बाद इसमें डाल दी है काली मिरी का पाउडर और इसे हमें अच्छे से गर्म करना है, बिल्कुल खौलाना है। इसमें से जब धुआं निकलने लगेगा तब हम गैस को बंद करेंगे और इसमें से जो भी चीज़ें हमने डाली है वो सारी की सारी अच्छी प्रॉपर इसमें जलनी चाहिए, ब्लैक होनी चाहिए, इतना हमें इसे गर्म करना है। तो देखिए यहाँ पे इसे उबाल आने लगा है।
तो चाहो तो आप इसे साल दो साल के लिए भी बना के रख सकते हो, जैसे जब चाहे तब इसका यूज़ कर पाओगे। तो देखिए हल्का सा इसमें से धुआँ आने लगा तो मैंने गैस को बंद कर दिया है। तो अब हम इसे छान लेंगे। तो देखिए ये जो तेल है ना, बिल्कुल जादू की तरह आपके बॉडी में काम करेगा, पर आपको हमारा जो दूसरा स्टेप है वो भी करना पड़ेगा। दोनों जब करोगे तभी बहुत ही ज़्यादा इसका बेनिफिट होता है। तो अभी तेल बहुत ज़्यादा गर्म है तो यहाँ पे तेल जो है ना वो हल्का सा हमें थोड़ा सा गुनगुना यूज़ करना है। आप जितना सहन कर सकते हो उतना यूज़ कीजिए, जिससे कि आप देखोगे बहुत ही अच्छे से सिकाई होती है। तो चलिए देखते हैं इसे कब कहाँ कैसे लगाना है। तो देखिए कई बार ऐसा होता है जॉइंट पेन होता है, गठिया होता है, या फिर जैसे एड़ी दर्द करने लगती है या पूरा पैर ही दर्द करता है या घुटने का दर्द है, सूजन है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, इस तरीके से पैरों की मालिश करनी है। बहुत ही आराम से पैरों की मालिश कर लीजिए और ये दर्द आपका बिल्कुल पाँच छः मिनट में ही आपको लगेगा। पाँच छः मिनट में ही आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। और अगर आप इसे लगातार आठ दिन करते हो तो आप देखोगे बहुत साल पुराना दर्द भी इससे कम हो सकता है। बस एक बार में आप देखोगे पहली दिन ही आपको बहुत ही आराम से चैन की नींद आएगी। रात में सोने से पहले इस तेल से आपको मालिश करनी है। तो देखिए जो जो आपके पॉइंट है शरीर के, जहाँ भी आपको जैसे गर्दन में दर्द हो रहा है, हाथ में दर्द हो रहा है, कहीं हड्डी टूटी हुई है, अचानक से वहाँ दर्द होने लगा है, तो वहाँ भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। स्वेलिंग आई है, सूजन है, तो उसे भी कम करने में यह बहुत ज़्यादा काम आता है। तो देखिए घुटनों में तो ये बहुत ज़्यादा कारगर है। और यहाँ पे हमें जो दूसरा स्टेप है वो तेल लगाने के बाद करना है और ये भी हमें रात में सोने से पहले ही करना है। तो इसके लिए मैंने एक बर्तन में ले लिया है दो ग्लास के करीब पानी और आधे नींबू का रस हमें इसमें डाल देना है। यहाँ पे आप विनेगर का भी यूज़ कर सकते हो, पर अगर आपकी फटी हुई एरिया है तो यहाँ पे आप नींबू के रस का ज़रूर यूज़ कीजिए। इसके बाद यहाँ पे हमें लेना है जो कड़वे नीम के छाल होती है ना, उसे हमें लेना है। कड़वे नीम की छाल अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ पे आप कड़वे नीम के पत्तों का यूज़ कर सकते हो या फिर उनके डंडियों का यूज़ कर सकते हो। वैसे यहाँ पे सूखी या गीली दोनों में से कोई भी छाल आप यूज़ कर सकते हो, पर मैंने आधी सूखी आधी गीली छाल ली है जो कि बहुत ज़्यादा कारगर होती है। तो ये देखिए पत्ते अगर लेते हो तो सूखे हुए भी ले सकते हो या फिर फ्रेश पत्तों का भी यूज़ कर सकते हो, पर छाल के अपने आप में बहुत ज़्यादा फायदे हैं, तो अगर मिल सके तो छाल का ज़रूर यूज़ कीजिए। और यहाँ पे देखिए हमें बर्तन में जो पानी लिया है ना, उसके अंदर छाल के दो तीन टुकड़े डाल देने हैं। अगर उसके ऊपर मिट्टी लगी हुई है तो पहले अच्छे से साफ धो ले, फिर इसके अंदर डाल दे। और हाँ, चैनल पे नए आए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऐसी यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। इस तरीके के दर्द उम्र के हिसाब से थोड़े बहुत हो सकते हैं, पर अगर कम उम्र में ऐसे दर्द है तो आपको ज़रूर इस घरेलू रेमेडी का यूज़ करना चाहिए। उम्र की वजह से भी दर्द है तो भी ये कम कर सकता है, पर जाने में थोड़ा टाइम लग सकता है। और यहाँ पे देखिए मैंने छाल को डाल दिया पानी के अंदर, उसी के साथ हम डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा नमक।
नमक यहाँ पे हमें एक चम्मच के करीब डालना है और अगर आपके पास बड़े वाला नमक है तो आप यूज़ कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए फिटकरी। अगर आपके पास फिटकरी नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो, चाहो तो इसका पाउडर बना के भी इसके अंदर डाल सकते हो। तो मैंने इसके रखा है गर्म करने के लिए, सारी चीज़ों को अच्छे से हमें गर्म होने देना है। तो देखिए इसे दो से तीन बार अच्छे से खोलाएंगे। और हाँ, इसके अंदर मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी थी, जिससे कि हमारी जो फटी हुई एरिया होती है ना वो बहुत ज़्यादा जल्दी रिकवर होती है। और ये छाल जो है ना ये भी हमारे फटी हुई एड़ियों को और दर्द को कम करने में बहुत ज़्यादा काम आती है। तो पूरा अर्क ये छाल का पानी में उतरना चाहिए। इसे अच्छी तरह से गर्म कर लीजिए। गर्म होने के बाद इस छाल को हम निकालेंगे और पूरी प्रोसेस अगर आप करते हो ना तो आप देखोगे आठ दिन के अंदर सारा दर्द आपका छूमंतर हो जाएगा। जादू की तरह ये रेमेडी काम करती है और खुद आजमाई हुई है और ये नेचुरल हंड्रेड परसेंट, तो आप इसे बिना सोचे कर लीजिए, क्योंकि जो दवाइयाँ हम लेते हैं उससे साइड इफेक्ट होते हैं, शरीर पे पेन किलर ख़राब होती है, शरीर को बहुत ज़्यादा नुकसान करती है। तो ये तो बहुत ही अच्छी उससे। तो यहाँ पे देखिए बड़े से बर्तन में मैंने ले लिया है थोड़ा सा नॉर्मल पानी और इसी के अंदर हम डालेंगे गर्म पानी, जिससे कि ये गुनगुना पानी बन जाएगा। जितना आप सहन कर सकते हो उतना पानी ले लीजिए और इसके अंदर हमें पैर डाल के 10 मिनट तक सोने से पहले बैठना है। और पहले हमें ऑयलिंग करनी है, जो हमने घर पे ऑयल बनाया उससे, और उसके बाद हमें ये करना है पानी रख के पैर डालने हैं 10 मिनट तक, जिससे कि आप देखोगे बहुत ही अच्छे से सिकाई होती है, आपको रिलैक्स फील होगा, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा, जिससे कि आप देखोगे बहुत ही अच्छी आपको नींद आएगी। साथ ही में पहली बार में ही दर्द में बहुत ज़्यादा आराम पड़ेगा, धीरे धीरे करके सारा दर्द खत्म हो जाएगा। आठ दिन लगातार ये कीजिए, आपकी फटी हुई एड़िया भी भरने लगेगी। और हाँ, वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और पसंद आया हो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you.